तो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में, जहां मैं आपके साथ एक बहुत ही अहम मुद्दे पे बात करने वाला हूं। वो क्या है कि 1.5 Days में सर याद आएगा नहीं आएगा? 1.5 Days में हमसे सवाल हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे? 1.5 Days में ये जो ऑडिट का इतनी सारी थ्योरी है, क्या हम रिकॉल कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे? सो द सवाल का जवाब is yes, आप कर पाओगे। यस, आप कर पाओगे। देखो मैं आपको एक सिंपल सी बात बताता हूँ, मेरे मेरे साथ भी ना यही दुविधा थी, मैं भी इसी दुविधा के थ्रू गुजर रहा था और मैं आपको बताता हूँ क्या हुआ। I think अक्टूबर का ही महीना था और मैंने अपने एक सीनियर को कॉल लगाया था, उसकी ऑल इंडिया रैंक 33 थी। तो कॉल उठाया, मैंने कहा यार एक बार बताओ, आप मुझे एक बात बताओ कि आप जब पढ़ रहे थे तो क्या आपसे ऑडिट की चीजें रिकॉल हो रही थी क्या लास्ट 1.5 Days में? तो उन्होंने मुझे पता है क्या बोला, भाई साहब 1.5 Days में ना सोचने समझने का टाइम नहीं होता, ठीक है, चुपचाप अपना जो फोकस होना चाहिए ना वो ये होना चाहिए कि हम जितना ज्यादा कवर कर सके वो इंपॉर्टेंट है, because the answer lies in the fact is thirty marks के थर्टी मार्क्स के तो एमसीक्यूज ही आते हैं। तो अगर आपने अपने पूरे कोर्स को एक बार देख रखा होगा उस लास्ट 1.5 Days में, so it will become very very easy for you to score 24 and above, यानी आप 24 नंबर तो कम से कम एमसीक्यू में ले आओगे। रही बात बाकी चीजों की, जो आपके बाकी पॉइंट्स होते हैं थ्योरी वाले, तो उन्होंने उसमें मुझे बताया कि यार हाँ कुछ टॉपिक्स होते हैं जो अपने से छूट जाते हैं, क्योंकि तब तो मेरी बुक आई नहीं थी, तब मेरे नोट्स तो आए नहीं थे, तो उनके पास तो उन्होंने तो बड़ी बड़ी मोटी मोटी बुक से पढ़ा है, ठीक है। तो मैं आपको देखो सिंपल सी बात यही कहने की कोशिश कर रहा हूँ, see the way we have covered the things, be it inter audit, be it your final audit, आप ये सब चीजें कर पाओगे, ठीक है, आप इजीली 1.5 Days में कर पाओगे। बट the point is, देखो जब एफर्ट भी लगेगा ना, मेन हमारा फोकस ये होगा कि हम कवरेज कर पाए। अगर कवरेज होगी तो वो 30 मार्क्स के जो एमसीक्यूज है, मैं हर बार पता है बच्चों से एक ही बात सुनता हूँ जब भी वो एग्जाम देके आते हैं, सर एमसीक्यूज में मजा आ गया, सच में सर एमसीक्यूज में मजा आ गया। तो ये ऑडिट हो चाहे लॉ हो चाहे आपका कोई भी और पेपर हो जहां पे एमसीक्यूज हैं, these will be the game changer for you. ये आपकी नैया पार लगाएंगे तो इनसे आप एक कंफर्ट ले सकते हो कि यार इसमें तो कम से कम मुझे 80% स्कोर करना ही करना है, ठीक है। एक बार आपके 30 में से 24 एमसीक्यूज में आ गए एंड ट्रस्ट मी आ जाते हैं, आ जाते हैं, आ जाते हैं। आप ना अपने दिल को ये आश्वासन दो। मैं बताता हूं, मैंने कुशल लोधा की वीडियोस देखी थी, ठीक है, तो Kushal Lodha score A I R five, मैं कह रहा हूं ना इन सब आप ना मेरे से कनेक्टेड हो ना, मेरी ए I R eight थी, आपके भी धुआंधार नंबर आएंगे। जब आप ऐसे हाईफाई लोगों से कनेक्टेड रहते हो ना तो आप भी हाईफाई सोचने लगते हो, आपके भी हाईफाई नंबर आते हैं, ठीक है। तो trust me when I saw through his videos मुझे क्या कंफर्ट आया पता है। उस बंदे के ना थ्योरेटिकल जो पेपर होते हैं डिस्क्रिप्टिव वाले, उसमें उसके लगभग 50-50% थे। I think law में उसने कुछ 70 में से 30 स्कोर करा था, ठीक है, पर एमसीक्यू में ही सिक्योर 25-26, तो उसका ओवरऑल स्कोर 100 में से 56 पहुंच गया। तो that gave me a lot of comfort कि भाई हो सकता है डिस्क्रिप्टिव में हम 50% 60% पे रह भी जाएं, बट एमसीक्यू हमारे नंबर आएंगे ही आएंगे अगर हमने चीजों को अच्छे से कवर कर रखा है। प्लस 1.5 Days दिया ही इसलिए गया है, आपको ये तो कहा नहीं ना कि आप पहला पेपर दो और अगला पेपर आपने सीधा देना है बिना रिवाइज करे, नहीं, वो 1.5 Days इसीलिए दिया गया है ताकि आप वापस चीजों को गो थ्रू कर सको और ये ना सारी चीजें आपके बैक ऑफ द माइंड में स्टोर्ड रहती हैं, तो ये चीजें फिर आपको रिकॉल होंगी। पर मैं एक बात बताऊं आपको, क्या दिक्कत कब आती है? दिक्कत आती है ना जब हम पैनिक कर जाते हैं।
आपने देखे होंगे अपने आसपास भी लोग कि कभी ना कुछ देखो किसकी जिंदगी सॉर्टेड चल रही है, कभी ये सोचो अपने आप से। अभी मैं आपके साथ जो डिस्कशन कर रहा हूं ना, हार्ट टू हार्ट डिस्कशन है, बस ध्यान से सवाल पूछो अपने आप से, किसकी जिंदगी इस दुनिया में सॉर्टेड चल रही है? किसी की नहीं। वो बोलते हैं ना प्रॉब्लम्स तो है सबके साथ, बस नजरिए की है बात। मैं आपको बताऊं ना, आपका जो नजरिया है ना वो आपको हीरो और जीरो में फर्क करता है। अगर आपका जो नजरिया है वो एकदम कूल है, काम है, like M S Dhoni. M S Dhoni, why he is the greatest captain? Because he has been cool, he has been calm. भले ही सबसे टफेस्ट सिचुएशंस मिलती हो क्रिकेट में, वो एकदम काम रहता है। तो मैं कहता हूं अगर आप उस डेढ़ दिन में अभी आप काम रह लिए, आपने एकदम कूल एंड कंपोजर वाला अपना बना लिया ना स्टेटस, आपको सारी चीजें शांति से आपकी हो जाएंगी और सारी चीजें आप एकदम बढ़िया तरीके से करते हुए चले जाओगे एंड आपकी जीत पक्की है। तो दैट इज व्हाट मैटर्स. अगर आप कूल काम रहोगे आपको ऑटोमेटिकली सारी चीजें आएंगी, आप लुत्फ उठाओगे चीजों का and things will, you will see things getting done properly. ठीक है, तो कोई टेंशन नहीं लेनी, बिल्कुल आपने घबराना नहीं है। ठीक है, just stay cool, just stay calm, सारी चीजें आपको 1.5 Days में याद आएंगी। बट हाँ, उसके लिए जो अभी का टाइम है ना आपका अक्टूबर का, just try to give your best. जितने भी आपके थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स हैं, जैसे ऑडिट हो गया, लॉ हो गया, आपके इंटर में ईआईएस हो गया, एसएम हो गया, इनकी जो रिविजन्स है ना, try to keep them as close as possible to your accounts की रिवीजन। जैसे कि आपका ग्रुप वन में अकाउंट्स रहेगा तो अकाउंट से जस्ट पहले आप अपनी ऑडिट और लॉ की रिवीजन शेड्यूल करो, ठीक है। या सिर्फ आप ग्रुप टू दे रहे हो CA Inter का, ठीक है, CA Inter का अगर आप सिर्फ ग्रुप टू दे रहे हो तो जो एडवांस अकाउंट्स की रिवीजन है उससे जस्ट पहले अपने ईआईएस, एसएम और ऑडिट की रिवीजन शेड्यूल करो, सो दैट वो आपके माइंड में जितना ज्यादा हो सके वो फ्रेश रहे। बाकी तो यार टेंशन दी लोड नहीं है, ठीक है। हर बंदा इसी चीज के थ्रू गुजर रहा है कि 1.5 Days में हैंडल होगा या नहीं होगा। मैं बताऊं होगा, अगर आप अपने माइंड को हैंडल कर गए, अगर आप एकदम कूलली कामली आगे बढ़ गए, डेफिनेटली होगा। और जब भी टेंशन हो तो अपने दिल को बस ये दिलासा दिया करो, पास होने के लिए सिर्फ 40 चाहिए, पास होने के लिए सिर्फ 40 चाहिए। और अगर एमसीक्यू में हम 30 में से 24 भी ले आए, मैं कहता हूं 20 भी ले आए, तो बाकी 70 में से क्या 20 भी नहीं ला पाएंगे? मैंने कहा डेफिनेटली ला पाएंगे। तो बस आपने अपने आप को ये कंफर्ट देते हुए चलना है। And trust me, things will get better, things होंगी और जनवरी में तो मस्त रिजल्ट आएगा ही आएगा। तो just stay cool, just stay calm, करते रहो अपना काम से काम एंड सब एकदम बढ़िया होगा। एंड यस, चेहरे पे स्माइल बनाए रखना, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। तो लगे रहो, मौज उड़ाते रहो and wish you the best. And yes, अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो do give it a like and stay subscribe to the channel for more such videos. All the best.